राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। अच्छा, सुबह का टाइम हो रहा है और बच्चों की डिमांड पूरी करना बड़ी मुश्किल सा हो रहा है। मतलब घर में कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मीठा खाना बहुत ज़्यादा पसंद है, जैसे कि मेरी बेटी है और मेरे हस्बैंड है, इनको मीठा बहुत ज़्यादा पसंद है और ये घर में दूसरे तीसरे दिन मीठा बनवाते ही रहते हैं। अभी सुबह का ही टाइम हो रहा है और साइड में आप देख रहे हो मैं अपने लिए चाय बना रही हूँ और वैसे अभी घर में पूजा भी चली रही है। तो यहाँ पर ये मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें डाल दिया है करीब डेढ़ दो लीटर के जितना दूध। तो ये मलाई उतरा हुआ दूध है, मेरे पास तो मलाई उतरा हुआ तो वो मैंने डाल दिया है। घर में अब पूजा ख़त्म भी हो चुकी है, मैं उधर दूध को बना रही हूँ और इधर नाश्ता करने वाले नाश्ता कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए मेरे बेटे को, तो ये चौलाई का लड्डू दूध में डाल के खा रहा है और आपको भी बता रहा है। इधर बैठी है मेरी बेटी जिसकी आज तबीयत ख़राब है, इसको ना बुखार हो रहा है। चले कोई बात नहीं, ये तो घर में चलता ही रहता है। अपनी रेसिपी के पास आते हैं। आप देखिए जैसे कि ये दूध है, हमें इसको इतना पकाना है कि ये अच्छे से गाढ़ा हो जाए, यानी कि इसको पकने में लग जाता है कम से कम दो लीटर। अगर आप दूध ले रहे हो तो बीस मिनट का टाइम आपको डेफिनेटली लग ही जाएगा, ज़्यादा भी लग सकता है। दूध जब तक हमारा अच्छे से गाढ़ा नहीं हो जाता है जब तक हमें इसको पकाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो दूध है ना हमारा बहुत ही अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। इस टाइम पे मैंने यहाँ पर डाल दी है करीब डेढ़ सौ ग्राम के जितनी चीनी, मतलब दो लीटर के जितना दूध था तो दो लीटर के जितने दूध में हमें डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम के जितनी चीनी डाल देनी है। तो मैं जो ये मिठाई बना रही हूँ बहुत ही हल्के से मीठे की बना रही हूँ, इसमें भी काफ़ी हो जाएगा वैसे तो, लेकिन आप यहाँ पे सौ ग्राम, पचास ग्राम, दो सौ ग्राम, मतलब अपने हिसाब से मीठा डाल सकते हैं, कहने का मतलब ये है। और मीठा डालने के बाद जब तक ये अच्छे से थिक सा ना हो जाए और इस पर एक अच्छा सा कलर सा ना आ जाए, जब तक आपको ये लगातार कंटिन्यू चलाते हुए पकाते रहना है। तो पक चुका है ये अच्छे से और यहाँ पर मेरी कढ़ाई छूट जाती और ये जल्दबाजी का नतीजा होता है हमारे साथ। चलिए जब ये अच्छे से मतलब पक चुका था और कढ़ाई में नीचे लगने भी लगा, लगा था, आँच के ऊपर रखा रखा, तो इसको नीचे उतार के इसकी घुटाई सी कर देते हैं। जो कढ़ाई है ना हमारी बहुत ज़्यादा गर्म है, तो हमें क्या करना है, कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए इसकी इस तरीके से घुटाई सी कर देनी है। इससे क्या होगा, जो ये हमारा खोया है या एक मिक्सर है मिठाई का, ये धीरे धीरे ठंडा होता चला जाएगा और एकदम मखमली टेक्सचर में आ जाएगा। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर इस टाइम कैसा हो रहा है। तो इसी तरीके का हमें टेक्सचर चाहिए। अब हमें इसको रेस्ट देना है कम से कम चार से पाँच घंटे का, या फिर एक रात का रेस्ट भी आप दे सकते हो। तो मैंने इसको पूरी एक रात का ही रेस्ट दे दिया है। मतलब मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ है, मैंने जैसे इसको बनाया था, मैंने सो, सोचा शाम के टाइम में बना लूँगी, बट किसी वजह से ना मुझे टाइम नहीं मिल पाया, तो मैंने इसको फ्रिज में रख के छोड़ दिया था। और अभी अगला ही दिन हो रहा है। अब आप देख सकते हैं मैंने चौबीस घंटे का रेस्ट दे दिया है इसको, तो ये बहुत ही अच्छे से ठंडा हो रहा है। मतलब कहने का मतलब ये है कि इसको हमें ठंडा कर लेना है, है नहीं, तीन से चार घंटे तो इसको ठंडा होने में लगते लगते हैं। अगर आप रूम टेम्परेचर पर छोड़ रहे हैं तो उसमें भी सात से आठ घंटे का टाइम लग ही जाता है। तो देखिए बढ़िया ठंडा हो रहा है और काम करने के लायक हो रहा है। तब हम क्या करेंगे, इस तरीके से मतलब छोटे छोटे से गोले बनाएंगे और इसको इस तरीके से पेड़े का शेप दे देंगे। तो देखिए इस तरीके से, चाहे तो आप इसको लंबे आकार में बना सकते हैं, गोल आकार में बना सकते हैं, इस तरीके से भी बना सकते हैं। इस बार मैं इनको थोड़ा सा ना फ्लैट बना रही हूँ, बहुत अच्छे लगते हैं मुझे पहले से ही देखने में। तो इसका जो ये एक मिश्रण है वो कुछ इस तरीके से तैयार हुआ है कि आप इसको किसी भी तरीके की शेप दे सकते हो, ये ऑटोमेटिक ही शेप में आ जाता है, ऐसा नहीं है कि बनाते हुए फटता है। और हाँ, मैं आपको बता दूं, अगर आपको कभी ऐसा लगे ना कि ये आपके हाथों को चिपक रहा है तो थोड़ा सा हाथों को घी लगाते जाइए और बस इसके पेड़े बनाते जाइए। तो मैंने भी हाथों को हल्का सा ना घी लगा लगा के इनको बना लिया था। तो इससे क्या होता है, इनमें एक शाइनिंग सी आ जाती है और ऊपर से चिकने चिकने से बनते हैं, है कि नहीं। तो ये लीजिए, हमारे बहुत ही बढ़िया पेड़े बन के तैयार हो चुके हैं। तो आप भी इन पेड़ों को अपने घर में बनाइएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगे और ख़ासकर ये पेड़े किस किस को खाना ज़्यादा पसंद है। मेरे घर में ये पेड़े पता है क्या एक दिन रुकने वाले हैं, क्या एक घंटे भी नहीं रुकने वाले हैं। मेरे घर में बहुत पसंद किया जाता है मीठा, और ख़ासकर जो मैं मावे की मिठाइयाँ बनाती हूँ। अब बच्चों को, घर वालों को इतनी ज़्यादा पसंद है तो मैंने भी बहुत सारी मिठाइयों को बनाना सीख ही लिया है। पहले मुझे नहीं बनानी आती थी, टेक्सचर दिखा रही हूँ आपको मैं। तो राधे राधे दोस्तों, फिर मिलती हूँ प्यारी सी रेसिपी में।